India after independence, आज़ादी के बाद का बाद का इंडिया कैसा था? ये क्लास एट की हिस्ट्री का चैप्टर है, इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस। तो जो a new and divided nation, India जब इंडिपेंडेंस हुआ और डिवाइड भी हो गया, किसमें? इंडिया और पाकिस्तान अलग अलग हो गए। India became independent. India आज़ाद कब हुआ? इन अगस्त 1947 में। इन अगस्त 1947 को इंडिया अपना अलग इंडिपेंडेंट देश बन गया। बट पाकिस्तान भी का भी पार्टीशन हो चुका था, तो मतलब इंडिया से पाकिस्तान अलग हुआ। तो ये हुआ कि पाकिस्तान से फिर लोग यहाँ आए, जो हिंदू थे जो यहाँ आना चाह रहे थे वो यहाँ आए। तो ये as a result of partition, partition के रिजल्ट के उसमें हुआ क्या, एट मिलियन, एक मिलियन में दस लाख है, तो एट मिलियन अस्सी लाख रिफ्यूजी, रिफ्यूजी मतलब वो जो पाकिस्तान से लोग आए, came into the country from Pakistan. India आज़ाद हुआ अगस्त 1947 को, तभी पाकिस्तान भी अलग हुआ था इंडिया से। तो पाकिस्तान में जो रहने वाले जो इंडिया में आना चाहते थे वो लगभग एट मिलियन लोग पाकिस्तान से इंडिया में आए। इंडिया की अपनी अब की भी अपनी पॉपुलेशन थी। तो new nation had to adopt a political system. जो नया नेशन बना था इंडिया, उसे ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम अडॉप्ट करना था या बनाना था या अपनाना था that would best serve the hopes and expectation of the population. जो सारी पॉपुलेशन की होप्स एंड एक्सपेक्टेशन जो भी हैं उन्हें फुलफिल कर सके। मतलब जो नया नया देश बना था उसे इस तरह से काम करना था कि जो इंडिया की पॉपुलेशन है और जो रिफ्यूजी आए हैं उनकी जो उम्मीदें हैं वो पूरी हो चुके हो सके, वो शांति से रह सके। इंडिया की population in 1947 was almost 345 million, 345 million थी। तब बहुत सारी दिक्कतें भी थी, पॉपुलेशन थी जो भी थी उसके बाद दिक्कतें बहुत थी क्योंकि वो पॉपुलेशन में यूनिटी नहीं थी, वो सब बटे हुए थे किसी ना किसी बेस पे, मतलब एकता ज़्यादा लेवल पे नहीं थी। वो डिवाइडेड थे किसमें हाई कास्ट लो कास्ट का सिस्टम था, ऊँची जाति नीची जाति का सिस्टम था, लोग उस बेस पर बटे हुए थे। बिटवीन मेजोरिटी हिंदू थे और, और मुस्लिम भी थे और दूसरे भी धर्म के लोग थे। तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों में लोग बटे हुए थे, यूनिटी की कमी थी। जब देश आज़ाद हुआ तब का ये हाल है। एक तो पॉपुलेशन इतनी है, उसके बाद जो पॉलिटिकल सिस्टम बन रहा है उसका मेन टारगेट तो यही है कि ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि सबकी जो एक्सपेक्टेशन है उन्हें पूरा कर सके और जो पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं उनका भी ख्याल रखा जा सके। इंडिया खुद इतने भागों में डिवाइडेड था, इतने पार्ट थे उसके, और लोगों के बीच भी यूनिटी नहीं थी क्योंकि वो किसी न किसी बेस पे सब अलग अलग थे।
और यहाँ इंडिया में अलग अलग टाइप की लैंग्वेज बोलने वाले लोग थे अलग अलग एरिया में डिफरेंट काइंड ऑफ़ ड्रेस पहनते थे, डिफरेंट टाइप की फूडिंग हैबिट थी, सबकी अलग अलग थी अलग अलग प्रैक्टिस थे, प्रोफेशन अलग अलग काम थे। मतलब यूनिट एक जैसी चीज़ें नहीं थी, बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे से अलग थी, सबके लैंग्वेज अलग है, एक एरिया से दूसरे एरिया में जाओ तो लैंग्वेज अलग है, पहनावा अलग है, खाना पीना अलग है। और तो उसे एक कंट्री बनाना आसान काम नहीं था। इंडिया की आज़ादी के बाद ये सारी दिक्कतें थी। तो जब इतनी दिक्कतें थी तो प्रॉब्लम ऑफ़ यूनिटी तो थी ही थी। इसने अगर यूनिटी की दिक्कत हो रही है तो डेवलपमेंट में दिक्कत आएगी ही आएगी। इसने एडिट किया कि इसमें problem of development. At independence जो मेजोरिटी ऑफ़ इंडियन थे वो गाँव में रहते थे। जब शहर वाला सिस्टम इतना ज़्यादा नहीं था डेवलप तो जो मेजोरिटी ऑफ़ पॉपुलेशन थी वो गाँव में रहने वाली थी। फार्मर्स और पीजेंट वो डिपेंड थे किसके ऊपर, खेती के ऊपर, और खेती डिपेंड थी मानसून के ऊपर मतलब बारिश होगी तो खेती होगी। और जो सिटीज़ में जो लोग रह रहे थे, फैक्ट्री वर्कर्स थे, उनकी सिचुएशन ऐसी नहीं थी कि वो ढंग की कंडीशन में रह सके, ठीक ठाक कंडीशन में रह सके, वो रह रहे थे स्लम में, मतलब जहाँ पर बेसिक सुविधाएँ भी नहीं होती, एजुकेशन तो होती नहीं है, एजुकेशन और हेल्थ केयर तो केयर का तो कोई ध्यान ख्याल वहाँ होता ही नहीं है। जो अर्बन एरियाज़ में लोग तब रह रहे थे जब आज़ादी मिली थी देश को, तो वो फैक्ट्री वर्कर थे, तो उनकी सिचुएशन रहने की सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं थी, ना तो वहाँ एजुकेशन का सिस्टम अच्छा था उनके बीच में, और ना ही हेल्थ की फैसिलिटीज़ थी, ना ही लिविंग कंडीशन उनकी अच्छी थी। एक तो गाँव में रहने वाले लोग और जो दूसरे शहर में रहने वाले लोग हैं उनका सबसे मतलब मैक्सिमम लोग उन्हीं कैटेगरी में बिलोंग कर रहे थे। तो यूनिटी की दिक्कत थी, डेवलपमेंट की दिक्कत थी। अब हाई कास्ट की जो फाइटिंग हो रही थी लो कास्ट से, ये कास्ट वाला सिस्टम भी था, लोस्ट मतलब हाई कास्ट वाले लो कास्ट वालों को अलाउ ही नहीं करते थे बहुत सारी चीज़ों के लिए, जैसे मंदिरों में नहीं जाना है, कुएँ से पानी नहीं भरना है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी कि कास्ट सिस्टम की डिवाइड जो थी उसकी वजह से भी डेवलपमेंट में दिक्कत थी। हिंदू मुस्लिम में भी दिक्कतें होने लगी थी। तो ये बहुत सारे इशू थे आज़ादी के बाद। फिर लिखा गया इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन सबकी अपनी अपनी अलग कमेटी बनाई गई, तो ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई कॉन्स्टिट्यूशन के संविधान लिखने के लिए। उसके हेड थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, उस कमेटी के हेड। तो कॉन्स्टिट्यूशन इन सारी दिक्कतों को, को ध्यान में रख के ये कॉन्स्टिट्यूशन की बनाया गया कि इसमें क्या क्या प्रोविज़न रखने हैं। तो मीटिंग कब कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की मीटिंग हुई, कब से 1946 से लेकर 1949 तक ये सारी मीटिंग हुई। ये हो, मीटिंग तो होती थी नई दिल्ली में, बट लोग पूरे उसमें पूरे इंडिया से शामिल होते थे आके। तो ये डिस्कशन चलता रहा कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में लगभग दो साल ग्यारह महीने तक ये डिस्कशन चला।
उसके बाद फाइनली कॉन्स्टिट्यूशन बना और लागू हुआ। केम इनटू इफ़ेक्ट ऑन छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो आज़ादी मिली पंद्रह अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन को बट कॉन्स्टिट्यूशन जो संविधान हमारा इफ़ेक्टिव हुआ या लागू हुआ, वो हुआ छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। इतना टाइम उसे लिखने में लग गया सारे प्रोविज़न बनाने में। ऐसे कौन से प्रोविज़न उसमें बनाए जा रहे थे? तो ऐसा क्या है, वो ऐड करें तो मेन मेन चीज़ में देखनी है। पहला तो उन्होंने प्रोविज़न दिया कॉन्स्टिट्यूशन में यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी मतलब वोट का अधिकार दिया सबको, वोट जैसे कि चुनाव हो, इलेक्शन कहीं के भी हों, उसमें सब कोई वोट दे सकता है। मतलब वो अमीर हो, गरीब हो, मेल है या फीमेल है, अट्ठारह साल से ऊपर जो भी हो। अब अट्ठारह के पहले इक्कीस उन्होंने दिया था तो इक्कीस साल से ऊपर की एज का जो भी इंसान है, वो चाहे जितना भी गरीब है, कोई भी जाति का है, वो सब कोई वोट दे सकता है। तो तो ये सारे अधिकार दिए गए कॉन्स्टिट्यूशन में। पहला था यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, इक्कीस साल से ऊपर जो भी लोग हैं वो इलेक्शन जो भी होंगे उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, स्टेट के इलेक्शन हो या नेशनल इलेक्शन हो, और वोट दे सकता है। ये इसलिए ख़ास है क्योंकि यहाँ वोट का अधिकार इंडिया में सभी को दिया गया है। ना तो मतलब ऐसा नहीं है कि पैसे वाले वोट गिर सकते हैं, या ऐसा नहीं है कि मतलब ज़्यादा पढ़े लिखे वोट कर सकते हैं। ये अधिकार सबके लिए था, चाहे वो किसी भी स्टेट का हो, किसी भी जाति का हो, और कितना भी गरीब हो या कितना भी अमीर हो, हर कोई वोट दे सकता है और उसके वेट हर एक वोट की वैल्यू सेम ही रहेगी। ऐसा नहीं है कि अमीर की वोट की वैल्यू ज़्यादा होगी और गरीब की वोट की वैल्यू कम होगी, ऐसा कुछ नहीं था। तो ये बहुत बड़ी चीज़ थी। बड़ी चीज़ क्यों थी ये? क्योंकि जो दूसरे स्टेट, दूसरे कंट्रीज़ हैं या यूएस या यूके हैं, वहाँ पर भी ऐसी चीज़ बहुत जल्दी लागू नहीं हुई, बट हमने पहली बार में ये सब चीज़ अडॉप्ट की थी। Indian choose to grant this right to all the citizen regardless of gender, class और एजुकेशन। मतलब क्लास, जेंडर, एजुकेशन कुछ भी हो, हर किसी को ये अधिकार मिला था। बट अदर कंट्रीज़ जैसे कि यूके, यूनाइटेड किंगडम मतलब ब्रिटेन और यूएस अमेरिका में भी right had been granted in stages. मतलब पहली बार इंडिया में तो सभी को वोट का अधिकार मिल गया, बट जो बड़ी बड़ी विकसित डेवलप कंट्रीज़ थी उनमें वोट का अधिकार सभी को नहीं मिला था पहले, उन्होंने स्टेजेस में अधिकार दिए। इन सबने पहले अधिकार तो दिए, जो जिस जिन लोगों के पास प्रॉपर्टी थी उन्हें वोट का अधिकार दिया यूएस और यूके में। हमारे यहाँ सबको अधिकार एक साथ ही मिला, पर वहाँ पहले मिला जो अमीर लोग थे वोट वोट कर सकते, दूसरा कोई नहीं। उसके बाद ग्रेजुअल उन्होंने अडॉप्ट किया कि जो एजुकेटेड हैं वो भी वोट कर सकते हैं। उसके बाद उन्होंने वर्किंग क्लास को इंक्लूड किया, बट वो आसानी से इंक्लूड नहीं किया, उसके लिए भी लंबी स्ट्रगल चली थी। फाइनली लास्ट में इन्होंने वुमेन को वोट का अधिकार दिया। मतलब पहले उन्होंने फीमेल को वोट का अधिकार था ही नहीं। मतलब यूएस और यूके जो डेवलप्ड कंट्रीज़ थी, वहाँ भी वोट का अधिकार उन्होंने नहीं दिया था एक साथ सभी को। पहले अमीरों को दिया, फिर जो एजुकेटेड थे उन लोगों को दिया। वो भी बड़ी दिक्कतों के बाद जो वर्किंग क्लास थी लास्ट में उन्हें दिया और सबसे लास्ट में वोमेन को दिया। बट इंडिया में हुआ ये कि यहाँ वोट का अधिकार सभी को मिला, एक साथ मिला और वो किसी भी चीज़ से अफेक्टेड नहीं था और हर एक की वोट की वैल्यू बराबर थी। तो ये बहुत बड़ी चीज़ थी जो कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से आई। कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया और इंडिया मतलब कंट्री के लिए कॉन्स्टिट्यूशन से बड़ा कुछ है नहीं। तो पहली बात तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की ये थी। सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन में क्या था? Indian constitution guaranteed equality before the law to all citizen. Constitution ने प्रोवाइड किया कि सारे सिटीजन कोई भी है, कैसा भी है, मतलब कानून के सामने सब इक्वल हैं, रिगार्डलेस ऑफ their caste और रिलीजियस अफिलिएशन। मतलब किसी भी कास्ट का है, वहाँ कानून के सामने सब बराबर हैं। इंडिया में बहुत सारे बहुत सारे जैसे हिंदू है, मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, सिख है, पारसी और जैन सभी कोई हैं। तो यहाँ हर किसी को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ दी गई कॉन्स्टिट्यूशन में कि कोई भी everyone get equal opportunities when it come to seeking jobs in government और the private sector और the same right before the law. मतलब कहीं भी कोई भी कुछ भी काम कर सकता है जो लीगली ठीक है, मतलब किसी जाति के बेस पे या रिलीजन के बेस पे या जेंडर के बेस पे आप उसे हटा नहीं सकते। ये सेकंड इम्पोर्टेंट प्रोविज़न था। थर्ड इम्पोर्टेंट फीचर्स था, feature of the constitution was that it offered special privilege for the poorest and the most disadvantaged Indian. हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू होने से पहले, मतलब आज़ादी मिलने से पहले ही हमारे यहाँ ऐसे ग्रुप थे जिन्हें अनटचेबल कहा गया, मतलब उन्हें कोई अधिकार ही नहीं थे। तो उनको ध्यान में रख के अब उन्हें एक साथ इकट्ठा, उन्हीं के साथ खड़ा करना है, तो उन्हें एक साथ खड़ा करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो ना तो एजुकेटेड है, ना उनकी मेंटलिटी ऐसी है, उन्हें बहुत मतलब उनकी लाइफ में बहुत सारे सुधार करने पड़ेंगे और वो सुधार ऐसे ही नहीं आएंगे, मतलब उन्हें मेन रेस में लाने के लिए कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। तो जो ऐसे ग्रुप थे जो पहले से डिसएडवांटेज थे, मतलब स्पेशल, उन्हें स्पेशल प्रिविलेज दिए गए, जैसे कि रिजर्वेशन दिया गया एस सी एस टी के लिए रिजर्वेशन, कि वो, वो सरकारी जॉब या जो भी चीज़ें रहेंगी उसमें वो आए, मेन जो स्ट्रीम है उसमें वो शामिल हों। पहले ऐसा था कि प्रैक्टिस ऑफ अनटचेबिलिटी थी, मतलब जहाँ से अनटचेबल लोगों को अपने आसपास भी नहीं बैठे बैठने दिया जाता था, तो उस सिस्टम को एबोलिश किया गया।
कि ये सिस्टम नहीं चलेगा। कोई भी कहीं भी जा सकता है, किसी भी जैसे मंदिरों में जाना के पहले रोक टोक थी तो वो हटाया गया। रेस्टोरेंट में जा सकता है, जो पब्लिक प्रॉपर्टी है मतलब जो गवर्नमेंट की पार्क है या कुछ भी चीज़ें हैं, वहाँ से कोई भी किसी को जाने से नहीं रोकेगा। मतलब अनटचेबिलिटी को हटाया गया, जो पहले बहुत ज़्यादा फैली हुई थी हमारे सोसाइटी में। Certain percentage of seat in legislature as well as the job in government be reserved for the member of the lowest caste. अब उस कास्ट को सब जो साथ में बैठाने के लिए तैयार नहीं है तो वो मेन स्ट्रीम में कैसे आने देंगे? तो उनके लिए सीट रिजर्व की गई कि यहाँ तो वो ही आएँगे। तब थोड़ा चेंज होना शुरू हुआ चीज़, चीज़ों में। तो ये सारे प्रोविज़न दिए गए थे कॉन्स्टिट्यूशन में। कॉन्स्टिट्यूशन मतलब संविधान। अब मतलब इंडिया में बहुत सारे मैटर भी थे। अब कौन किस, हमारे यहाँ गवर्नमेंट का सिस्टम ऐसा है कि स्टेट के अलग गवर्नमेंट है और सेंटर पे अलग गवर्नमेंट है। स्टेट पर अलग गवर्नमेंट मतलब उसका चीफ है, चीफ मिनिस्टर हेड, और और कंट्री का हेड है पीएम, प्राइम मिनिस्टर। तो अब कौन किसके मैटर फैसले लेगा, तो उसके लिए जो सब्जेक्ट है, जो चीज़ें हैं, उनकी अलग अलग लिस्ट बनाई गई कि इन चीज़ों पे फैसले लेगा सेंट्रल गवर्नमेंट, मतलब पीएम, प्रधानमंत्री, और कुछ फैसले होंगे जो स्टेट ले सकता है, मतलब सब मुख्यमंत्री ले सकता है। तो ऐसी लिस्ट बनाई गई सब्जेक्ट की। तो यूनियन लिस्ट वो लिस्ट है जो प्रधानमंत्री जिनके बारे में फैसले लेने का अधिकार प्रधानमंत्री को है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट को है। तो उसमें क्या क्या सब्जेक्ट रखे, जैसे कि टैक्स, कितना टैक्स लेना है, ये सब चीज़ें, डिफेंस, फॉरेन अफेयर, मतलब विदेशों से कैसे बात करनी है, क्या करना है, डिफेंस का सारा सिस्टम, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी सेंटर की, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की, क्योंकि इसमें स्टेट अपनी टांग नहीं घुसाएगा, क्योंकि ये देश की बात है, तो ये सारी चीज़ें हैंडल करेंगे प्रधानमंत्री या सेंट्रल गवर्नमेंट। इस स्टेट लिस्ट में यह था, कुछ मैटर ऐसे हैं जो स्टेट के लिए इम्पोर्टेंट हैं, तो उनके फैसले लेने का अधिकार भी स्टेट को होना चाहिए कि अपने लोगों को कैसे केयर करे, स्टेट कैसे कर सकता मतलब सीएम, मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर। तो उनके सब्जेक्ट थे एजुकेशन, एजुकेशन पे आप रोल बनाओ या जैसे ही उसे हैंडल करना करो। हेल्थ, जैसे जो अपने लोगों के लिए आप अच्छी एजुकेशन दो, हेल्थ दो, ये आप डिसाइड कर लो स्टेट की लिस्ट में ये सब चीज़ मैटर रखेगी। बट ये तो कम है, मैटर तो बहुत सारे हैं, तो ये यहाँ मेन मेन ही दी गई। कुछ ऐसे मैटर भी थे जिस पे दोनों फैसले लेने थे, जैसे कि फॉरेस्ट है, एग्रीकल्चर है, उस पर सेंटर और स्टेट किसी एक की नहीं चलेगी, दोनों मिलजुल के इस पर काम करेंगे।
अब दूसरी एक अलग में जो डिबेट हुई थी कि लैंग्वेज कौन सी हम अडॉप्ट करें, इंग्लिश करें कि हिंदी करें। अगर हिंदी करें तो हिंदी, इंडिया में सारे लोग तो हिंदी बोलते ही नहीं, क्योंकि जानते भी नहीं, क्योंकि साउथ इंडियन तो हिंदी जानते ही नहीं। तो हम हिंदी को अपनी लैंग्वेज कैसे बनाए, दिक्कत ये हुई और सारे काम इंग्लिश में हो रहे थे तो इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट करना भी एक मुसीबत। और हिंदी फिर पूरी कंट्री के लोग बोलते भी नहीं तो दिक्कत ये हो गई लैंग्वेज पे। तो हिंदी को जो डिसाइड किया गया कि हिंदी को होगी हमारी official language of India but English can be used in the court service and communication क्योंकि पहले से सारे काम इंग्लिश में ही हो रहे थे और सारी चीज़ इंग्लिश में ही एडमिनिस्ट्रेशन और इंग्लिश में ही सारे काम कर रहा था। तो उसी तरह से लोग हैंड उसे अडॉप्ट कर लिए थे। और दूसरा इंग्लिश भी सीखनी है और हिंदी भी सीखनी है। तो इंग्लिश वाले ही प्रोविज़न रखा गया कि ये इंग्लिश भी यूज़ होगी बट हिंदी हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज होगी। तो English would be used in the court services and communication between one state to another. एक स्टेट देखो दो स्टेट की जो लैंग्वेज है वो अपनी अपनी अलग अलग है। अब जैसे साउथ के स्टेट उनके अपनी लैंग्वेज अलग है, नॉर्थ में स्टेट है उनकी लैंग्वेज अपनी अलग है। वो एक दूसरे की लैंग्वेज को इतने अच्छे से नहीं समझ सकते, तो दोनों किस चीज़ पे बैठ के बात करेंगे अगर बात करनी है तो उन इसलिए इंग्लिश को रखा गया कि इंग्लिश कॉमन लैंग्वेज रखेंगे जिस पर दोनों बैठ के बात कर लेंगे, क्योंकि दोनों सीखेंगे उस चीज़ को, क्योंकि पहले से सारे काम तो उसी लैंग्वेज में हो रहे हैं। जो भी एडमिनिस्ट्रेशन के काम थे, क्योंकि अंग्रेज़ों के ज़माने में तो वही सब चल रही थी। तो इंग्लिश को रखा गया कि सारी जो कम्युनिकेशन की लैंग्वेज इंग्लिश रखा गया, बट ऑफिशियल लैंग्वेज को बनाया गया हिंदी।